दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ का इंग्लिश का हम लोग जो है Subjective question answer का Part-4 देखेंगे। इसके पहले भी 3 पार्ट चैनल पे अपलोड कर दिया गया है, यदि आप लोगों ने नहीं देखा है तो उसको ज़रूर देख लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको इस तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन जाए। चलिए शुरू करते हैं। देखिए क्या है हमारा पहला सवाल। सबसे पहले सवाल में कहा गया है where was the crow sitting. क्या कहा गया? Where was the crow sitting, कौवा कहाँ बैठा था? तो the crow was sitting in a hemlock tree. कौवा जो था वो हेमलॉक पेड़ पे बैठा हुआ था। What type of plant is hemlock tree? Hemlock का जो वृक्ष है वो किस प्रकार का पौधा है? It is a poisonous plant with a small white flower, यानी ये छोटे सफ़ेद फूलों वाला एक जहरीला पौधा है। ठीक है, याद रखिएगा इसको। अगला सवाल देखिए क्या है हमारा, what did the crow shake down on the poet. क्या बोल रहा है? What did the crow shake down on the poet, मतलब क्या हुआ? कवि ने कवि कौवे ने कवि पर क्या प्रहार किया? ठीक है, the crow shook down the dust of snow on the poet, तो कौवे ने कवि के ऊपर बर्फ की धूल झाड़ दी। ठीक है, चलिए अगले सवाल को देखते हैं। अगला सवाल देखिए क्या हमारा कह रहा है, what was the mood of the poet before falling of the dust of snow on him, मतलब कवि पर बर्फ की धूल गिरने से पहले उसकी मनोदशा क्या थी? तो the mood of the poet was very sad before falling of the dust of snow on him, यानी बर्फ की धूल अपने ऊपर गिरने से पहले कवि की जो मनोदशा थी वो बहुत उदास थी, वो पहले उदास था। ठीक है, समझ में आया कि नहीं? चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर 5 पे। क्वेश्चन नंबर 5 में आपसे कहा जा रहा है कि how did the dust of snow affect the poet. ठीक है, मतलब बर्फ की धूल ने कवि को कैसे प्रभावित कर दिया? It changed the poet's sad mood into happiness. कवि, इसने कवि की उदास मनोदशा को किसमें बदल दिया? खुशी में बदल के रख दिया। ठीक है, अगले सवाल को देखते हैं। अगला सवाल देखते हैं क्या है। कह रहा है कि what is the, what is the central idea of the poem. ठीक है, आपको बताना है कि कविता का केंद्रीय विचार क्या है। The central idea of the poem is that sometimes even a small incident can bring big change in our life. कह रहा है कविता का जो केंद्रीय विचार है कि कभी-कभी एक छोटी सी भी घटना ना हमारे जीवन में बड़े बदलाव ला सकती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 7 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 में आपसे कहा जा रहा है what do crow and hemlock symbolise in the poem. मतलब हो गया कविता में कौवा और हेमलॉक किसका प्रतीक है? तो the crow and hemlock trees symbolise the dark, depressive, sorrowful and bitter side of nature. ठीक है, मतलब हो गया कौवा और हेमलॉक का जो पेड़ है प्रकृति के अंधेरे, अवसादग्रस्त, दुखद और कड़वे पक्ष का प्रतीक है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 8 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 में आपसे कहा जा रहा है कि what did the poet think of the day before dust of snow fell on him. मतलब हो गया इसका कि बर्फ की धूल अपने ऊपर गिरने से एक दिन पहले कवि ने क्या सोचा।
ठीक है, तो, तो before the fall of a dust of snow the poet, the before the fall of the dust of snow, बर्फ की धूल गिरने से पहले the poet thought his day was ruined, है ना, ruined as was in a sad and depressive mood. मतलब कवि ने सोचा कि उसका दिन बर्बाद हो गया क्योंकि वह उदास और अवसादग्रस्त मूड में था। ठीक है, बात समझ में आई कि नहीं? क्वेश्चन नंबर आते हैं 9 पे। क्वेश्चन नंबर 9 में कह रहा है why does the poet say that he had saved some parts of day had ruined. मतलब कवि ऐसा क्यों कहता है कि उसने उस दिन का कुछ हिस्सा बचाया था जो उसने पछताया था। चलिए इसके आंसर को देखते हैं। कह रहा है the poet says that he had saved some parts of the day because the poet was in a sad mood and thought that his whole day would go to waste. मतलब क्या हुआ, the poet says that he had saved some parts of the day, मतलब आ, कवि जो कहना चाह रहा है, कवि का कहना है कि उसने दिन का कुछ हिस्सा बचा कर रखा था। ठीक है, because क्योंकि the poet was in a sad mood and thought of the thought that his whole day would go to waste. मतलब बचा कर रखा था और क्योंकि कवि उदास मूड में था और उसने उसे लगा कि उसका पूरा दिन क्या हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। हाउएवर, ठीक है, हालांकि the falling fine dust of snow on him suddenly change his mood. हालांकि उस पर गिरती बर्फ की महीन धूल अचानक से उसका मूड को क्या कर देती है, बदल कर रख देती है। चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं 10 पे। क्वेश्चन नंबर 10 में आपसे कहा जा रहा है कि what is the message of the poem dust of snow. ये इंपॉर्टेंट है, vvi है, इसको आप लोग कर लेना। इसका मतलब है कि dust of snow कविता का संदेश क्या है। The poem has a positive and optimistic message, है ना, optimistic message. Depression and hopelessness do could our hearts, but even a small incident can bring big change in our life. इसका मतलब the poem has a positive and optimistic message, ठीक है। तो यहाँ पे जो होगा इसका मतलब है कि कविता में जो सकारात्मक और आशावादी संदेश है, ठीक है, और depression and hopelessness do could our hearts but even a small incident can bring big change in our life. मतलब इसका है कि अवसाद और निराशा हमारे दिलों पर छा जाती है, लेकिन एक छोटी सी घटना ना हमारे जीवन में बड़े बदलाव ला सकती है। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को दबाना है ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे चला जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.